तो इसमें लोग बात करने वाले बेस्ट यूजफुल वेबसाइट के बारे में, जहाँ पर यह सभी वेबसाइट स्टूडेंट के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। जहाँ पर तो बात करते हैं कौन सा वेबसाइट है और क्या चीज़ आपको उसमें फीचर देखने के लिए मिलता है। तो सबसे पहले नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है जटर डॉट वीडियो। जहाँ पर तो इस वेबसाइट में क्या चीज़ आपको फीचर देखने के लिए मिलता है, तो इस वेबसाइट में आप यहाँ पर फ्री मोशन ग्राफिक्स से डिजाइन कर सकते हैं। जितने भी यहाँ पर आपको हाई लेवल के सॉफ्टवेयर देखने के लिए मिलते हैं उनका फीचर आपको इस वेबसाइट में देखने के लिए मिल जाता है। और जो कि यहाँ पर हाई लेवल के सॉफ्टवेयर होते हैं जो कि आपको पैड देखने के लिए मिलते हैं, उन सभी का यहाँ पर फीचर आप इसे यूज कर सकते हैं इस वेबसाइट में आकर के। और जितना भी एनिमेशन आप बनाना चाहते हैं, ग्राफिक्स से डिजाइन करना चाहते हैं, वह सभी आप इस वेबसाइट में कर सकते हैं बहुत ईजिली तरीके से। जी पर तो बात करते हैं अगले नंबर वेबसाइट की, तो अगले नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है गुरु नाइन्टी नाइन डॉट कॉम। जी हाँ पर तो इस वेबसाइट की खास बात यह है कि इसमें जितने भी टेक्नोलॉजी होते हैं उनसे रिलेटेड आपको इसमें नॉलेज मिलता रहेगा। जी हाँ पर जैसे कि प्रोग्रामिंग, एआई या फिर मशीन लर्निंग या फिर जो भी आपके यहाँ पर लैंग्वेज होते हैं मशीनी लैंग्वेज, तो उन सभी का यहाँ पर नॉलेज उससे रिलेटेड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो अगले नंबर पे आपको देखने के लिए मिलता है टेड डॉट कॉम। जहाँ पर तो इस वेबसाइट की खास बात यह है कि सिंपली जितने भी यहाँ पर आपको टेक्नोलॉजी देखने के लिए मिलता है उससे यहाँ पर रिलेटेड नॉलेज आपको इसमें देखने के लिए मिलते हैं और बहुत ही आपको मोटिवेशन भी मिलता है और आर्टिकल भी आपको बहुत ही ज़्यादा देखने के लिए मिलता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड। और जितने भी ऑथर होते हैं उनका भी लेख आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। जी हाँ पर तो यह वेबसाइट नॉलेज के लिए बेस्ट है। बात करते हैं अगले नंबर वेबसाइट की, तो अगले नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है एंडेक्स डॉट कॉम। जहाँ पर तो एंडेक्स डॉट कॉम का काम यह है कि जितने भी यहाँ पर पॉपुलर होते हैं लोग, जहाँ पर तो उनका इमेज एक यदि मान लीजिए आप इसमें डाल देते हैं तो यह वेबसाइट यहाँ पर सर्च करके आपको बता देता है कि उनका यहाँ पर पॉपुलैरिटी कहाँ तक है और उनका जो कि यह इमेज है या फिर उनसे रिलेटेड जो भी इमेज है इंटरनेट पर कहाँ कहाँ फैला है। यहाँ पर तो उन सभी का आपको समरी देखने के लिए मिल जाएगा इस वेबसाइट में। तो यह कुछ इस तरह से काम करता है। तो बात करते हैं अगले नंबर वेबसाइट की, तो अगले नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है गूगल सर्च। यहाँ पर तो जितने भी पावर पॉइंट में आप फाइल बनाते हैं तो उसे किस तरह से डिजाइन करना है, क्या चीज़ मिस्टेक है और कैसे आपको डिजाइन करना है। यहाँ पर तो सिंपली यदि मान लीजिए आपको नॉलेज नहीं है तो आप यहाँ पर गूगल सर्च में सर्च कीजिए फोटोसिंथेसिस और यहाँ पर फाइल टाइप आप डालिए डबल कॉलम। इसके अलावा यहाँ पर आपको पीपीटी आपको सर्च करना है। यहाँ पर तो यहाँ पर पावर पॉइंट में जितने भी फाइल बने होते हैं या फिर मान लीजिए जितने भी आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं वह सभी का आपको नॉलेज देखने के लिए मिल जाएगा। उससे रिलेटेड जितने भी डॉक्यूमेंट होते हैं वह सभी आपके सामने आ जाएंगे और इसे आप अपने स्कूल या कॉलेज में बहुत ही आसानी से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर तो बात करते हैं अगले नंबर वेबसाइट की, तो अगले नंबर पर आपको देखने के लिए मिल जाता है गूगल एआई। यहाँ पर तो गूगल भी बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करता है एआई को, और जितने भी एआई से रिलेटेड नॉलेज होते हैं वह सभी गूगल खुद ही डिलीवर करता है। जहाँ पर खुद ही बताता है गूगल जो कि यहाँ पर एआई होता है वह किस तरह से काम करता है, कैसे यहाँ पर वर्क करता है, पूरा नॉलेज यहाँ पर जानने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करना होगा गूगल एआई। तो गूगल एआई सर्च करने के बाद जितने भी एडवांस नॉलेज होते हैं वह सभी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो बात करते हैं अगले नंबर वेबसाइट की। तो अगले नंबर पे आपको देखने के लिए मिल जाता है ड्राफ्ट मैप डॉट कॉम। जहाँ पर तो इस वेबसाइट की खास बात यह है कि जितने भी आप यहाँ पर आर्टिकल लिखते हैं या फिर मान लीजिए कोई एसे लिखते हैं या फिर पोएम लिखते हैं तो उसमें क्या चीज़ आपने मिस्टेक किया है कैसे आप खुद ही पता लगा सकते हैं। जहाँ पर तो इसमें आप अपलोड करने के बाद बहुत ही आसानी से उसका जो उतना भी यहाँ पर ड्राफ्ट पॉइंट होता है वह सभी आप डिफाइन कर सकते हैं कौन सा यहाँ पर आप मिस्टेक किए हैं और आप उसे यहाँ पर देखने के बाद फिक्स कर सकते हैं। जहाँ पर तो इसको यूज करने के बाद जितने भी स्टूडेंट होते हैं अपने कॉलेज में ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकते हैं। जहाँ पर तो हमें उम्मीद आप समझ गए होंगे कौन सा वेबसाइट है और कौन सा वेबसाइट की क्या feature है, कैसे आपको यहाँ पर यूज करना है। जहाँ पर तो इसी तरह से और जानकारी जानने के लिए चैनल को subscribe कर लीजिए। video pasand aati Hai तो इसे like और share kijiye. कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट video में।